Hello and welcome to Bollywoodwallah I am Sonup दोस्तों, Badhaai Do नाम का फिल्म देखा मैंने थिएटर में। यार बिल्कुल बज नहीं दिखा इस फिल्म का। थिएटर में मुश्किल से पांच लोग आए थे, एक मैं था और बाकी जो चार लोग थे उसमें से दो कपल्स थे। तो एक कपल ने पकड़ लिया ईस्ट का कोना, दूसरे ने पकड़ लिया वेस्ट का कोना। अब उनके साथ बधाई हो चल रहा था या Badhaai Do, ये भगवान जाने। बट एनीवेज, अगर मैं फिल्म की बात करूं दोस्तों, मुझे ठीक ठाक ओके वन टाइम वॉच लगा ये फिल्म। जो फर्स्ट हाफ है फिल्म का वो मॉडरेटली एंजॉयबल है, कुछ कुछ जोक्स है, कुछ कुछ फनी सिचुएशंस है जो आपको थोड़ा हंसाएगा। बट जो सेकंड हाफ है ना, उसमें ह्यूमर मुझे बहुत ज्यादा कम लगा और जो क्लाइमैक्स है वो काफी मतलब प्रीची लगा, जो ऐसे फिल्मों में अक्सर होता है, और एंडिंग जो था वो काफी प्रिडिक्टेबल था। तो ओवरऑल मुझे ठीक ठाक strictly one time watch average जैसा एक फिल्म लगा। बेसिकली क्या है ना, आप जब एक फिल्म बनाते हो जिसमें आपने गे और लेस्बियन का टॉपिक उठाया है, ऐसे फिल्म को अगर आपको मेन स्ट्रीम ऑडियंस तक पहुंचाना है तो आपको ऐसे फिल्म को लाफ रायट बनाना पड़ेगा। You will have to make it extremely funny. So humour के मामले में ये फिल्म थोड़ा पीछे रह गया, and specially if you compare it with Badhaai Ho. Badhaai Ho was very very funny यार। तो वो फन एलिमेंट थोड़ा थोड़ा नहीं, बहुत मेजरली मिसिंग लगा। Like I said, first half में कुछ कुछ सिचुएशंस है जो आपको थोड़ा बहुत हंसाएगा, बट ओवरऑल ह्यूमर बहुत ठंडा लगा। कुछ कुछ पंच लाइंस बराबर उतना काम नहीं किया, and majorly comic comical element जो था वो मेजरली मिसिंग लगा इस फिल्म से। अब दोस्तों, अगर आप बधाई हो से कंपेयर करोगे, एक और एक चीज बहुत मेजरली मिसिंग लगा, स्ट्रॉन्ग सपोर्टिंग कैरेक्टर्स, जो इस फिल्म में बिल्कुल नहीं था और जो बधाई हो में बहुत अच्छे से था, क्योंकि उसमें आयुष्मान था, सानिया थी, बट इनके अलावा it was a Neena Gupta and Gajraj Rao story, और दादी भी थी इस फिल्म में, Surekha Sikri, she was also very very interesting. तो strong supporting characters also made Badhaai Ho very very exciting and interesting and engaging and entertaining to watch. तो वो सपोर्टिंग कैरेक्टर्स, ऐसा supporting character, strong supporting characters मेरे को इस फिल्म में दिखा नहीं। सीमा पावा जी है, वो है नहीं है फिल्म में यार, एक ही जैसा है। शीबा चड्डा है, बट शीबा चड्डा का रोल मुझे कुछ उतना खास लगा नहीं यार, ऐसा कोई बड़ा इंपैक्टफुल रोल लगा, लगा नहीं। तो जो भी सपोर्टिंग एक्टर्स थे और उनका जो कैरेक्टर जिस तरह से लिखा गया था वो उतना स्ट्रांग मुझे लगा नहीं, उतना इंटरेस्टिंग लगा नहीं, उतना अटेंशन सीकिंग लगा नहीं यार, उतना ग्रिप करके नहीं रखा, थ्रिल करके नहीं रखा। तो ये एक बात भी है। अब यार बाकी अगर मैं वो टॉपिक जो मतलब छेड़ा है, वो टॉपिक में यार उन लोग ने थोड़ा वो लव, वो रोमांस वोमांस दिखाने का कोशिश किया है, वो ठीक ठाक लगा। बट बेसिकली ना, let me रीइटरेट, वैसा वैसा टॉपिक आप चुनते हो गे लेस्बियन वाला, इसको आपको ना बहुत ह्यूमरस बनाना है, उसको इतना सारा सिचुएशंस आपको डालना है जिससे लोगों को हंसी आए तो ही लोग देखने आएंगे, तो ही ज्यादा लोग मासेस आएंगे देखने के लिए। नहीं तो फिर यार मजा जब नहीं रहेगा ऐसे टॉपिक्स में, ऐसे फिल्म में, तो फिर वो देखने का बिल्कुल कोई मतलब एंटरटेनमेंट वैल्यू नहीं मिलेगा यार। तो that I thought was Missing from this film. अब परफॉर्मेंसेस की अगर मैं बात करूं, Rajkummar Rao has done a fabulous job, no doubt about it. बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, खासकर वो जो ड्रंकन एक्ट है उनका, वो मुझे बहुत बहुत बढ़िया लगा। क्लाइमैक्स में भी बहुत अच्छा हार्ट टचिंग परफॉर्मेंस दिया उन्होंने। भूमि ने भी बहुत अच्छा काम किया। तो acting wise Rajkummar Rao and Bhumi Pednekar were very very nice. अब इनके अलावा गुलशन देवैया का एक स्पेशल अपीयरेंस है, वो अच्छा एक गुड अपीयरेंस था उनका, अच्छा परफॉर्मेंस दिया गुलशन ने, is a very very good actor. थोड़ा ही है, ज्यादा बड़ा रोल नहीं है, सेकंड हाफ में आता है, बट जब भी आता है, जिस तरह से वो आता है, जो उनका इंट्रोडक्टरी सीन है, वहां पे काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया गुलशन देवैया ने। I really like it. तो दोस्तों यही है फिल्म के बारे में अगर मैं कहूँ तो, बाकी उतना कुछ ज्यादा मतलब ऐसा कुछ बात नहीं है जो आपको बांधे रखेगा। ओवरऑल ठीक ठाक, okay. I am going with two stars for this film. Badhaai Do. अगर आपने देखा है फिल्म तो मुझे लिखकर बताना आपको ये फिल्म कैसे लगा। चलिए फॉर द मोमेंट टाटा। दोस्तों एक और एक्ट्रेस है, उनका नाम लेना मैं भूल गया, चुम दरंग, अरुणाचल प्रदेश की एक्ट्रेस है, बहुत ब्यूटीफुल लगी है, अच्छा काम किया उन्होंने भी। बेसिकली और एक चीज मैं कहना चाहता हूं, राजकुमार राव के लिए है ये बात, अच्छा एक्टर है, no doubt about it, wonderful wonderful performer on screen, but he needs to do more commercial films. He needs to choose those scripts that will make him into a box office star, that will make him a bona fide box office star, commercial star. तो ऐसे स्क्रिप्ट्स चुनो, क्योंकि ऐसे Badhaai Do जैसे स्क्रिप्ट्स अगर आप चुनोगे तो उसमें वो कमर्शियल मासी एलिमेंट नहीं है यार। तो ऐसे ऐसे फिल्म्स ना पहले आयुष्मान किया करता था ऐसे सब्जेक्ट्स पे, तो अभी पता नहीं राजकुमार राव के झोली में आ रहा शायद, but this is something that I feel that Rajkummar Rao should look at doing in future. You know, opt for scripts that will make him a massy star, a mass star. Anyways दोस्तों, आपका टेक लिखकर बताना, Badhaai Do देखा है तो आपको कैसे लगा फिल्म। चलिए फॉर द मोमेंट टाटा।